Hi everyone, I welcome you all to our channel. तो आज हम twenty eighth of September twenty twenty के news article of the Indian Express discuss कर लेते हैं। And before starting the discussion please do like, share and subscribe to our channel and press the bell icon. तो सबसे पहली जो न्यूज़ है लास्ट पेज से हम देख रहे हैं, तो why Nadal is isn't happy with the new official ball at Roland Garros, ठीक है। तो आईपीएल के अलावा जो दूसरा मतलब हमें वर्ल्ड में भी पता होना चाहिए, फ्रेंच ओपन होता है, ठीक है, फ्रेंच ओपन। तो यहाँ पे इनको बॉल्स नहीं पसंद आ रही है जो इनको रिप्लेस की गई थी ऑर्गेनाइजर ने। Organisers have replaced Babolat with Wilson as the official ball at Roland Garros, ठीक है। और जो डोमिनिक थेम और नोवाक जोकोविच हैं तो उन्होंने भी बोला था इन न्यू बॉल्स को ये हैवियर एंड स्लोवर हैं। And Rafael Nadal is unhappy with the slow and not good to play on clay, ठीक है। तो ये जो मतलब बॉल भी यहाँ पे होती हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल्स प्ले करती हैं इनका, क्योंकि प्ले स्टाइल ही अफेक्ट हो जाता है अगर बॉल चेंज होती है, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि no more changes in ball please. Then Harley Davidson exit में push auto tariff cut up in US priority list for limited trade deal. तो आपको पता है हार्ले डेविडसन की जो मतलब यहाँ पे सेल थी वो प्रॉफिट नहीं अर्न कर पा रहे थे इतना जितना उनका एक्सपेक्टेशन था, तो अभी एग्जिट हो जाएगा उनका। एंड इससे पहले काफ़ी सारे कुछ और अनाउंसमेंट वो कर रहे हैं। एंड हम हमने इंडिया ने क्या किया था कि पहले जो था हंड्रेड परसेंट के टैरिफ थे, ठीक है, तो इसको कट डाउन करके हमने कितना कर दिया था, फिफ्टी परसेंट कर कर दिया था इन टू थाउजेंड एटीन। तो उसके बाद भी ये लोग अपने सारे ऑपरेशन जो है शट डाउन करके जा रहे हैं, क्योंकि जनरली कोई ख़रीदता नहीं है, लॉकडाउन में तो बिल्कुल ही नहीं ख़रीदा किसने, जिसके पास पैसा भी है। Nation's pride the regiment of artillery, ठीक है। तो ये जो है आज गनर्स डे है, one ninety third Gunners day, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रिब्यूट दिया जा रहा है इंडियन आर्मी की रेजिमेंट ऑफ आर्टिलरी को, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये बोल रहे हैं फोकस करेंगे वो इंडिजिनस प्रोडक्शन पे ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है। तो draft defence and production and export promotion policy को भी आ, किया गया था अनाउंस। तो इसके तहत जो है इम्पोर्ट्स जो प्लान किया गया है प्रोग्रेसिवली इम्प्लीमेंटेड बिटवीन 2020 से 2024 तक ये पूरा प्लान इम्प्लीमेंट होगा। तो 193 गनर्स डे आज है। एंड नेक्स्ट जो न्यूज़ है, if virus doesn't kill us climate change will, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि वल्नरेबल नेशंस को एक्शन लेने चाहिए, और ये यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में ही ये बोल रहे थे, ठीक है, कि this year and enormous chunks of ice caps in Greenland and Canada sliding into the sea, countries are accurately aware there is no vaccine for global warming, है ना। तो हमको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए तो कोई भी वैक्सीन कभी भी नहीं बन सकती है। और ये किसने बोला है, कुआलू नातनो, ये प्राइम मिनिस्टर हैं तुवालू के, ठीक है, तुवालू के। तो इन्होंने बोला है Pacific island nation of Palau hasn't had a single COVID nineteen infection. और ये सारी सारी कंट्रीज़ के अपने अपने कुछ विचार हैं इस पर, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए।
नेक्स्ट यहाँ पे Sudan is latest focus of US efforts to improve Arab ties with Israel. तो आपको पता है यूएई जो था फर्स्ट जो अरेबियन कंट्री था वो उसने इसराइल को क्या कर लिया, ऑफिशियली डिप्लोमेटिक जो रिलेशंस थे वो उनसे इस्टेब्लिश कर लिए। देन इसके बाद बहरीन और यूएई, यूएई के बाद मतलब बोला जा रहा है सऊदी अरेबिया जो है, सऊदी अरेबिया का भी कोई प्लान ऐसा नहीं है कि वो नियर फ्यूचर में ऐसा करें, ठीक है, इसराइल को रिकॉग्नाइज़ करें। लेकिन यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि Sudan where negotiation have stalled over the amount of a financial incentives promised to Sudan in exchange for recognize, uh, recognizing Israel. तो इसराइल को वो रिकॉग्नाइज कर सकता है सूडान, ठीक है। और Next, Fighting erupts between Armenia and Azerbaijan over disputed region, ठीक है। तो 16 की यहाँ पे जान गई है और 100 लोग इंजर्ड हुए हैं। और अर्मेनिया ने ये क्लेम किया है कि उन्होंने जो है शॉट डाउन कर दिए हैं अजरबैजानी हेलीकॉप्टर्स को, अजरबैजानी टैंक्स को, और जो वहाँ पे जो contact line of self proclaimed Republic of Nagorno Karabakh है, ठीक है, अजरबैजान में, पर अर्मेनियन जो एथनिक एथनिक कम्युनिटी है अर्मेनियन की, तो वो बोलते हैं कि ये हमारा पार्ट है, ठीक है। तो एक बार मैप में देख लेते हैं इसे। अभी ये ऐसा नहीं है कि डिस्प्यूट ये अभी आज ही के दिन मतलब कल ये शुरू हुआ है, ठीक है। यहाँ से इंडिया से हम ईस्ट साइड में जाएंगे, वेस्ट साइड में जाएंगे, तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगी कंट्री है अज़रबैजान और यहाँ पे है अर्मेनिया, ठीक है। अर्मेनिया की जो कैपिटल है वो क्या है, येरेवान, यहाँ पे कैपिटल है। और ये जो अज़रबैजान की जो कैपिटल है वो क्या है, बाकू, ठीक है। और ये वाला पर्टिकुलर रीजन है जहाँ पे ये डिस्प्यूटेड रीजन है, नागोर्नो काराबाख, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, मतलब बेसिकली यहाँ पे रिलीजन का बहुत ज़्यादा इशू है। रिलीजन का कैसे, क्योंकि यहाँ पे थर्टी लाख की जो पॉपुलेशन है, ठीक है, अर्मेनियन पॉपुलेशन, तो उसको ये यहाँ पे कैसी पॉपुलेशन है, क्रिश्चियन, ठीक है, यहाँ पे क्रिश्चियन का डोमिनेशन है। और यही जो अज़रबैजान वाला रीजन है यहाँ पे जो है मुस्लिम्स ज़्यादा हैं, ठीक है। तो मुस्लिम मेजॉरिटी ये कंट्री है, लगभग एक करोड़ की पॉपुलेशन यहाँ पे है। तो यहाँ पे इन्होंने यही बोला है अर्मेनिया ने कि हमने जो था हमारे दो सिविलियंस की जान गई थी, कुछ कुछ सिविलियंस, और जिसमें अज़रबैजान को हमने फिर क्या किया, वहाँ पे दो हेलीकॉप्टर को डैमेज किया, जो अज़ेरी जो टैंक्स थे उनको अटैक किया है ना, तो ये सारी चीज़ें की हैं। लेकिन अज़रबैजान का कहना है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है, इतना ज़्यादा ऐसे डैमेज नहीं हुआ है, हम अभी इसको क्या करेंगे, इसको असेसमेंट करेंगे, उसके बाद कुछ जवाब देंगे, है ना। तो अब ये है कि ये जब यूएसएसआर था पहले, आपको पता है ना, ये जो जितने भी ये कंट्रीज़ हैं, जॉर्जिया है यहाँ पे, है ना, और ये सारी जो कंट्रीज़ थी ये किसका पार्ट थी, यूएसएसआर का, है ना। यूएसएसआर कब था उस टाइम पे, यूक्रेन वगैरह जब कोल्ड वॉर था उससे पहले, है ना। लेकिन बाद में डिसइंटीग्रेशन हो गया था यूएसएसआर का, तो ये सारी कंट्रीज़ भी क्या हो गई थी, जैसे बेलारूस, स्लोवाक स्लोवाकिया, रोमानिया, यूक्रेन, ठीक है, अलग अलग कंट्रीज़ हो गई। तो लेकिन ये जब जो ये दो कंट्रीज़ बनी, जो अर्मेनिया और अज़रबैजान, तो इनके बीच में क्या हुआ, इसी पार्ट को लेके मतलब कॉन्फ्लिक्ट हमेशा रहा कि ये किसका है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया कि स्ट्रैटेजिकली बहुत इंपॉर्टेंट ये रीजन होगा, तो इस वजह से क्या है दोनों ही कंट्रीज ने इस इससे मतलब ऐसे अपना क्लेम जो है नहीं हटाया है ना, तो ये था। अब जो है काफ़ी ज़्यादा मतलब 2018 से यहाँ पे मिलिट्री एस्केलेशन जो है वो लगातार बढ़ते गए हैं और बार बार मतलब यहाँ से जो है गोलियाँ वगैरह चलती हैं, जिसमें जो सिविलियंस है मेनली वो ही जाते हैं ना। और अब यहाँ पे जो कंट्रीज़ हैं, ठीक है, जो अज़रबैजान है तो इसको जो है ये पाकिस्तान और टर्की जो है इसको काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ये मुस्लिम मेजॉरिटी जो कंट्री है वो भी है। और बाकी जो ये Armenia है इसको इंडिया हम सपोर्ट करते हैं, काफ़ी सारे मिलिट्री इक्विपमेंट भी हम इन्हें दे रहे हैं। इसके अलावा रशिया भी Armenia का सपोर्ट करता है, है ना, वो सुखोई थर्टी भी उनको दे रहा है, जो जैसा हमें दिया था सेम वेरिएंट। तो इस तरीके से मतलब एक स्मॉल स्केल ऑफ वॉर यहाँ पे हो सकती है, क्योंकि कंट्रीज डिवाइडेड है इसमें, है ना, तो ये चीज़ है। एंड दूसरी जो uh, है टर्की वगैरह, मतलब ये सारी जो कंट्री है इनका ये कहना है कि Armenia क्या है बिगेस्ट थ्रेट है to peace peace in the region, है ना, मतलब पीस के लिए काफ़ी ज़्यादा थ्रेट है Armenia, तो उनको क्या करना चाहिए, इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन नहीं करना चाहिए। और ये नागोर्नो काराबाख जो रीजन है इसको याद रखना, यहाँ पे है अजरबैजान, और ये कैस्पियन सी यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन है। अब यहाँ पे ये बोला गया है कि आईएएफ जो इंडियन एयरफोर्स है उसका क्या रोल है ईस्टर्न लद्दाख में, है ना। तो ये आर्टिकल हम पहले भी कर चुके हैं कि किस तरह से आईएएफ सप्लाई करती हैं वहाँ पे ट्रूप्स को, जितने भी इक्विपमेंट्स होते हैं जो लैंड के थ्रू नहीं ले जाए जा सकते हैं ना। तो ये चीज़ बोला है कि one part of the logistic for the army requires land transportation, लेकिन आईएमएफ क्या करती है, will be doing very urgent missions for which it is well prepared with a very good transport. अब जैसे विंटर का सीज़न आने वाला है तो वो वेल इक्विप्ड है, अपने जो भी सारे काम है वो करेंगे। सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर्स के थ्रू वो करते हैं, ठीक है, one seventy six and many N A N thirty two S. If it comes to the crunch, the C one thirty helicopters Hercules can also be used for logistic supports. ठीक है, तो लॉजिस्टिक सपोर्ट और जो स्पेशल ऑपरेशंस है तो उसके लिए इनका यूज़ किया जाएगा। And we have also M I seventeen helicopters and Cheetal light helicopters to cater to forward post. ठीक है, Chinook heavy lift helicopters will be use for carrying bulky stores. और ये सारी चीज़ें मतलब बोली गई हैं कि क्या क्या यहाँ पे सप्लाई कर सकते हैं, तो एक बार आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं, ठीक है, कि क्या है। और रा, राफेल का मतलब यहाँ पे क्या यूज़ होगा, तो ये बोला जा रहा है कि Rafale comes with its unique flying characteristics and weapons delivery payload, but one must remember कि जो अभी जो कॉम्बैट है वो सिस्टम्स के बीच में है, ठीक है, वो एयरक्राफ्ट और दूसरे एयरक्राफ्ट के बीच में नहीं है। तो राफेल का भी ऐसे यहाँ पे कोई ऐसे यूज़ नहीं होगा, ये केवल क्या होगा, जो I F to operate with other systems like airborne warning control system and electronic warfare assets. In the present day individual जो वेपन सिस्टम है केवल वही क्या होंगे, ओवरऑल वॉर फाइटिंग आर्किटेक्चर में यहाँ पे फोर्स ने जो डिज़ाइन किया वही यूज़ होंगे, ठीक है, तो ये चीज़ है।
Absence of isher, तो ये ईशर जो अहलूवालिया थी, ईशर जज अहलूवालिया, तो इनकी अभी मृत्यु हो गई है, तो इनके बारे में ही ये आर्टिकल है पूरा, ठीक है। तो एन के सिंह ने आर्टिकल लिखा है, उन्होंने बोला है कि इनकी जो ऑटोबायोग्राफी थी titled breaking through is the chapter the battle ground, she describes a critical phase in India's economic reforms, ठीक है। तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया क्योंकि उस टाइम पे क्या थे, फाइनेंस सेक्रेटरी थे, तो इन्हीं की वाइफ थी ये, है ना, और she died. और ये मेंबर थी of Indian Council for Research on International Economic Relations, ठीक है। तो मेंबर किसकी थी, Indian Council for Research and International Economic Relations की। और के बी लाल ने इसको सेटअप किया था, के बी लाल ने सेटअप किया था इसको, और इसके ये सारे मेंबर थे अमरनाथ वर्मा, मोंटेक, ईशार, लेकिन बाद में इनको डायरेक्टर बना दिया गया, तो इसने काफ़ी इसको इंडिपेंडेंट एक ऑटोनोमस बॉडी इसको बना दिया, ठीक है। तो ये थिंक टैंक एक बहुत बड़ा रिसर्च थिंक टैंक बन चुका है एट प्रेजेंट। तो ये इन्होंने इनकी मेमोरी में जो चेयरपर्सन थी इनकी मेमोरी में आई सी आर I E R ने ये रिलीज़ भी किया था नोटिस, ठीक है। तो इनको जो था पद्म भूषण अवार्ड भी मिला था, पद्म भूषण अवार्ड 2009 में। और इनके जो एजुकेशन लिटरेचर में जो काम किया था इन्होंने, ठीक है, दो बुक्स ये थी, industrial growth in India, stagnation since mid sixties and productivity and growth in Indian manufacturing, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। और ये तो autonomous policy oriented not for profit economy policy think tank ये है, 1981 अगस्त में क्या हुआ, इस्टेब्लिश्ड ये हुआ था। और इसके टू ऑफिसेज हैं दिल्ली में, ठीक है, और न्यू ऑफिस एक और है पुष्प विहार न्यू दिल्ली में ही है। और इसके जो बोर्ड में कौन कौन होते हैं, governors including leading academicians, policy maker and representative from the private sector, ठीक है। तो ये अभी इसके चेयरमैन है करंट में, तो ये आप देख सकते हो। और जो चीफ एग्जीक्यूटिव थे डॉक्टर इशार जज अहलूवालिया इस चेयरपर्सन एमिरेट्स, ठीक है। तो इनकी अभी डेथ हो गई है। और ये जो है ये एट थ्रस्ट एरियाज़ में ये करते हैं अपनी रिसर्च, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो कि कौन कौन से वो एरियाज़ हैं, micro economic management, global competitiveness of the Indian economy, trade negotiation, F T As, ठीक है। तो यही इसके बारे में जानना आपको ज़रूरी था। नेक्स्ट आर्टिकल जो देख लेते हैं वो भी इसी बॉडी के जो मेंबर है उन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है, अजय अशोक गुलाटी, ठीक है, Ashok Gulati. The writer is Infosys chair professor for agriculture at I C R I E R. इसलिए बॉडी इंपॉर्टेंट हो जाती थी डिस्कस करना, मैंने बता दिया आपको अगस्त 1981 में स्टैब्लिश हुई थी। The farmers freedom to sell, तो यहाँ पे जो गवर्नमेंट ने लोकसभा फिर राज्यसभा फिर प्रेसिडेंट का असेंट इन बिल्स को मिला है, ये पास करवाएं, तो इसके फेवर में इन्होंने बोला है कि क्यों ये बिल ज़रूरी थे, क्यों ये बिल पास होने चाहिए थे, क्यों इनका अपोज इस तरह से नहीं किया जाना था, ठीक है। अब ये क्या करेंगे, फार्मर्स को फ्रीडम देंगे to sell their produce anywhere in the country and to anyone they want, कि जिस किसी के पास वो चाहें वो अपना जो प्रोड्यूस है वो बेच सकते हैं और कहीं भी कंट्री में। लेकिन अपोजिट अपोजिशन जो पार्टीज़ थी उन्होंने जब ये बिल पास किए गए तो उनको क्या बोला, ब्लैक डे है ये आज, है ना, जिस जैसे उसमें बोला था कि डेमोक्रेसी के जो है हनन हुआ है डेमोक्रेसी डिस्ट्रॉय हो गई है। तो ये सब चीज़ें बोली गई थी। क्यों बोली गई थी? क्योंकि एमएसपी, जो एमएसपी था, मिनिमम सपोर्ट प्राइस सिस्टम और एपीएमसी मंडीज़ थे, तो वो बोल रहे थे कि ये रिजीम पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, एमएसपी नहीं मिलेगा, है ना, सरकार की तरफ से। तो इस चीज़ पे बोला। अब ये जो तीन बिल है, ये तीन बिल के नाम आपको पता होना चाहिए। एफपीटीसी, ठीक है, मैंने इनका एब्रीविएशन भी बताया था, मतलब एक था शॉर्ट में। The bills, the Farmers Produce Trade and Commerce Promotion Facilitation Bill 2020 and the Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance Farm Services Bill and the Essential Commodities Amendment Bill 2020 इसी है, ठीक है। तो इनको अगर देखा जाए तो एफपीटीसी में क्या था कि एफपीटीसी क्या करेगा, जो भी मोनोपोलिस्टिक पावर्स हैं, ठीक है, एपीएमसी जो मंडीज मार्केट है उनकी, तो उसको ब्रेक करना है ना। दूसरा जो है ये जो अश्योरेंस वाला है, ठीक है, F A P F S, तो इसमें क्या था, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को प्रमोट करना। तीसरा जो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट है, इसमें क्या है, जो स्टॉक लिमिट है ट्रेडर्स पर, लार्ज नंबर ऑफ कमोडिटीज़ पे, तो उसको क्या करना, रिमूव करना। तो ये इसका पर्पस था। तो यहाँ पे ये बोला गया पहले क्या सिस्टम था, डी लाइसेंसिंग ऑफ इंडस्ट्री है ना, डी लाइसेंसिंग ऑफ इंडस्ट्री 1991 में था। इन 1991 मूवमेंट फॉर एग्रीकल्चर, तो यहाँ पे इन्होंने सजेस्ट किया था कि कुछ लीगल चेंजेस होने चाहिए ताकि रिजल्ट मिले। अब जैसे क्या है, हमें एफपीओ का फॉर्मलाइज फॉर्मेशन करना चाहिए, यानी कि फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन, और इन्वेस्ट इन मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है, मार्केटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करना चाहिए। तो ये प्राइम मिनिस्टर मोदी ने किया भी, इनिशिएट किए ये प्रोग्राम। उन्होंने टेन थाउजेंड जो एफ पी ओज थे वो क्रिएट किए, और एग्रीकल्चर जो इंफ्रास्ट्रक्चर फंड था वो भी वन लाख करोड़ का मतलब हैंडल किया पोस्ट हार्वेस्ट प्रोड्यूस के लिए, है ना। और जो लार्जली मतलब एफ पी ओ ही, एफ पी ओ के साथ ही था। पोस्ट हार्वेस्ट प्रोड्यूस ये होता है कि मतलब जब सफल कटने के बाद, सफल नहीं, फसल कटने के बाद जो चाहे प्रॉफिट हुआ या गेन हुआ, तो उसके बाद के लिए ये था, ठीक है, वन लाख करोड़ का। देन नाबार्ड जो था इसको इंट्रस्ट किया गया था, ये इम्प्लीमेंट इम्प्लीमेंटिंग जो एजेंसी थी ये थी विद स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने ये बोला है कि I must caution that sometimes good ideas law fail because of bad implementation. तो यहाँ पे जो अच्छे हमारे जो लॉ होते हैं वो बैड इम्प्लीमेंटेशन के कारण हमारे लॉज की कोई मतलब रेलेवेंस उसका रह नहीं जाता है ना। तो यहाँ पे कुछ उन्होंने एग्जाम्पल भी दिए हैं, जैसे अरुण जेटली ने अनाउंस किया था टॉप स्कीम, ठीक है। टॉप स्कीम क्या थी, टोमेटोज, अनियन एंड पोटैटोज। अब इसके लिए उन्होंने स्टेबलाइज करने के लिए प्राइस में क्या किया था, जो इसकी प्रोसेसिंग एंड स्टोरेज भी किया था, और इन्होंने 500 करोड़ भी दिए थे इसके लिए। एंड लेकिन जो जो इस, ये स्कीम थी टॉप स्कीम, ये किसके द्वारा इम्प्लीमेंट की गई थी, ministry of food processing for implementation, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ फूड प्रोसेसिंग के द्वारा ये इम्प्लीमेंट की गई थी। लेकिन काफ़ी सालों बाद भी फाइव परसेंट भी मतलब इस मनी का जो था वो स्पेंड नहीं किया गया, ठीक है, जो फाइव परसेंट भी इसका स्पेंड नहीं किया गया। तो कहाँ पे लूप होल है? इम्प्लीमेंटेशन में। हमारे पास बहुत बेहतरीन स्कीम्स सरकारें ला रही हैं, लेकिन जो प्रॉपर जो मेन एग्जीक्यूशन में मतलब क्या लैक ऑफ एग्जीक्यूशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है एग्जीक्यूट। तो no wonder the government is back to export bans of onion fearing a spike in onion prices. तो यही चीज़ यहाँ पे बोला है कि फार्म बिल्स में भी यही हो सकता है, फार्मर्स को फ्रीडम है सेल करने की, लेकिन it seems the government has one foot on the accelerator to liberalise agri market, ठीक है। तो एग्री मार्केट को यहाँ पे लिबरलाइज करने की सरकार ने पहले भी कोशिश की थी, है ना, जैसे कि ban on onion exports and जो नाबार्ड है, नाबार्ड को क्या करना चाहिए, नाबार्ड के साथ ही मिलके काम करना चाहिए। जो दूसरी एजेंसीज हैं, प्राइवेट सेक्टर हैं, जो बहुत सारे फाउंडेशन हैं जो फार्मर्स के लिए स्पेशली काम करते हैं, and the pay off will be very high, it will make Indian agriculture globally competitive. तो यहाँ पे मतलब इंडिया में ही नहीं, विद इन इंडिया ही नहीं, मतलब आउटसाइड ऑफ इंडिया भी क्या कर रहे हैं कि ग्लोबली एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट मिले जो फार्मर्स के लिए बेनिफिशियल रहे, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे बोली गई है। अब ये है कि अपोजिशन ने इसका इतना ज़्यादा क्यों मतलब ये अपोज कर रहे हैं, जबकि इनके 2019 जो मैनिफेस्टो था जनरल इलेक्शंस का, तो उसमें कांग्रेस ने बोला था कि हम एपीएमसी एक्ट को रिपील कर देंगे और उसको क्या बनाएंगे, make trade in agriculture produce, है ना। तो एक्सपोर्ट्स और इंटर स्टेट ट्रेड है और जो फार्मर्स को जितनी भी रिस्ट्रिक्शंस हैं उससे हम हटा देंगे। And further we will establish farmer markets with adequate infrastructure and support in large village and small towns to enable the farmers to bring his her produce and freely market the same. तो ये पॉइंट्स 11 और 12 थे मैनिफेस्टो के, जो अंडर द सेक्शन और एग्रीकल्चर, ठीक है। तो यहाँ पे ये बोला गया कि अब हमारी पॉलिटिकल पार्टीज क्यों अपने जो पहले जो प्रॉमिस किए रहते हैं वही जब दूसरी जो अपोजिशन पार्टी है, मतलब दूसरी जो रूलिंग पार्टी है वो अगर बिल लेके आ जाती है तो वो क्यों भूल जाते हैं कि उन्होंने ही मतलब ये क्या किया था, स्टार्ट किया था, और अब आ, मतलब एक तरह से वोट गेन करने की ये पॉलिटिक्स है। एंड यहाँ पे यही चीज़ें इन्होंने बताई गई हैं। और अपोजिशन ने अब क्या कर लिया है, अपना जो पहले जो जिस पे प्रोटेस्ट कर रहे थे वो किस चीज़ पे कर रहे थे कि एमएसपी समाप्त हो जाएगा, प्रोक्योरमेंट नहीं होगा। लेकिन जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो प्राइम मिनिस्टर हैं और जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं तोमर, तो उन्होंने क्या किया, क्लियरली बोला कि एमएसपी नहीं हटेगा, एमएसपी रहेगा, एमएसपी विल रिमेन, और केवल क्या है एपीएमसी की जो मोनोपोली है उसको हम हटा रहे हैं ना। तो तभी तब उनका जो गोल था वो चेंज हो गया, ठीक है। अब वो क्या बोल रहे हैं कि एमएसपी को लीगल बनाओ, तो ये एक डिमांड एक अलग लेवल पे जा रही है कि लीगल बनाओ, दैट ऑल प्राइवेट प्लेयर्स कि जैसे अगर अगर लीगल कोई चीज़ बन जाती है ना, तो अगर उसको फुलफिल आप नहीं कर पाओगे और वो चीज़ लीगल है तो फिर आपको जेल भी हो सकती है ना। तो that all private players buying below this price could be jailed, है ना। जिसने अगर एमएसपी से कम उसमें अगर ख़रीदा तो क्या हो जाएगा कम दामों पे ख़रीदने पे, उसको तो जेल ही हो जाएगी ना प्राइवेट प्लेयर को। तो क्यों वो इन्वेस्टमेंट करेंगे, क्यों वो अट्रैक्ट होंगे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने से? तो यही चीज़ बोला जा रहा है, this that will spell, spell disaster in the markets and private players will shun buying and the government does not have the wherewithal to buy all the 23 commodities, ठीक है। तो ये सारी जो 23 कमोडिटीज़ ये अनाउंस की गई हैं वो सब पे हम नहीं कर सकते legally. Even for wheat and paddy it can not assure MSP throughout India, है ना। तो रियलिटी ये है, जो सेवेंटीथ राउंड था एनएसएसओ का, तो इसमें ये बोला गया था कि केवल six percent of farmer, six percent of farmer इनको ही लाभ मिलता है एमएसपी का, ठीक है। तो ये काफ़ी इसमें मतलब, अ, वॉल्यूम वाइज मतलब काफ़ी कम परसेंटेज है एंड, uh, रफली the same percentage of value of agri produce is sold at MSP. जो रेस्ट है फार्मिंग कम्युनिटी यानी कि 94%, ठीक है, 6% को ही इसका बेनिफिट मिलता है। 94% जो फार्मर है उनको क्या करना पड़ता है, मार्केट से डायरेक्ट डील करनी पड़ती है, ठीक है, इनफर-, इम्परफेक्ट मार्केट से। तो हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, एग्री मार्केट्स राइट जो है हमें वो यहाँ पे इंश्योर करने चाहिए। यही these farm bills are step in that directions, ठीक है। तो ये करना चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन पे फोकस किया गया और some states fear losing revenue from mandis fees and cess, लेकिन सेंटर उनको थोड़ा कंपनसेशन के थ्रू ऐसे प्रॉमिस कर सकता है फॉर से 3-5 years subject to reform and APMC markets, है ना। तो यही यहाँ पे, अ, डिस्कस किया गया। फेवर में अगर पॉइंट लिखने को आता है तो ये, ये भी फेवर में ही पॉइंट बोले गए हैं, फील्ड्स ऑफ चेंज विवेक दो-, देबरॉय के द्वारा कि Indian agriculture has moved on, uh, from green revolution is no longer centred in Punjab and Haryana, reform is about giving farmers choice. तो किस किस रीजन में क्या किस तरह की लैंड होल्डिंग के बारे में यहाँ पे बात की गई है, है ना। तो ये एक इशू आप अलग से पूरा देख सकते हो। फेवर में हमें काफ़ी सारे पॉइंट ऑलरेडी मिल चुके हैं। अंडर अ डार्क क्लाउड, ये इसके अपोज में है। अपोज में हमने क्रिटिसिज्म, अ, हर आर्टिकल में अभी तक क्रिटिसिज्म ही इसका देखा था कि क्यों हो रहा है एमएसपी पे। तो यहाँ पे यही बोला है कि ये फार्मर्स से क्या करेंगे, एंटी फार्मर्स लॉ है और ये फार्मर्स से अनक्वेश्चनेबल कंट्रोल है जो लैंड का, तो वो, अ, छीन लेंगे एक तरह से, है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की गई हैं। एक यहाँ पे ये पॉइंट है कि जो राज्यसभा की रूल बुक है उसका 252 जो रूल है वो क्या बोलता है, that is the right of any member to ask for vote by division, ठीक है। तो अगर किसी भी मेंबर ने डिवीज़न की मांग की गई है मत विभाजन की, तो वो क्या है उसको देना ही होगा, है ना। तो ये है। लेकिन unfortunately the rules and tradition of democracy held little value, the arrogance of the ruling party reached its zenith and has twisted the narrative and 8 Rajya Sabha MPs were suspended, है ना। तो फिर 8 को सस्पेंड कर दिया गया और जो मत विभाजन है उस पर कुछ बातचीत नहीं है और ध्वनि मत से उसको पारित कर दिया गया। तो ये चीज़ बोला गया। लेकिन यहाँ पे डिप्टी चेयरमैन का ये बोलना था कि वहाँ पे कोई सीट पे नहीं बैठा था, ठीक है। लेकिन अभी ये बोला जा रहा है कि सीट पे भी बैठा था एक आदमी, एक एमपी। द राइट redress, ठीक है। तो राइट redress में यही बोला गया कि जो एमएसपी है, है ना, तो उसको स्टैचुरी बैकिंग देना उसको इकोनॉमिक सेंस नहीं बनता है उसका। Farmers would be better off with income support that is crop agnostic. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि अभी जैसे आ, क्या था, अभी हमारी जो इकोनॉमी हमने देखी, ठीक है, जो, जो क्या था ट्वेंटी थ्री परसेंट से कॉन्ट्रैक्शन उसका हुआ था जीडीपी का। केवल एक ही जो सेक्टर था वो कौन सा सेक्टर था, एग्रीकल्चर सेक्टर, जिसमें ग्रोथ देखी गई थी, है ना। तो अभी ये बोला गया है कि system of MSP will remain, government ने बोला है, and government procurement will continue. तो दोनों चीज़ बोली गई है। लेकिन ये जो एश्योरेंस है have cut no ice so far, जो फार्मर ऑर्गेनाइजेशन है वो क्या करना चाहते हैं, एमएसपी को इंटाइटलमेंट बनाना चाहते हैं, जैसे कि उनके लिए क्या है, सब्सिडाइज जैसे फूड ग्रेन्स है, है ना, जैसे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत राइट टू फूड है, जैसे वर्क है अंडर द मनरेगा, और फ्री कंपलसरी एजुकेशन है, आर्ट वो है ना राइट टू एजुकेशन एक्ट है हमारा फंडामेंटल राइट। तो इस तरह से वो इसकी भी एक स्टैटूरी बैकिंग चाहते हैं एमएसपी की। तो ये चीज़ें बोली गई हैं। एंड कोविड नाइन्टीन में twenty three point nine percent year on during April June में हमारी इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट करी। फार्मर्स हैव एवरी रीज़न, तो उनको है कि ये इतनी जल्दीबाजी में क्यों इस लेजिस्लेशन को चेंज कर दिया गया है ना। तो स्टैचुरी बैकिंग जो है यहाँ पे, लेकिन वो सही नहीं है। द पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम और जो ग्राम पंचायत है, गवर्नमेंट स्कूल्स है, ठीक है, तो वो किस लिए है, राइट टू फूड को इंश्योर करने के लिए। और जो मनरेगाज हैं तो उसमें मिनिमम वर्क डेज और मिलता है, राइट टू एजुकेशन में एजुकेशन मिलती है। लेकिन अगर सरकार तब क्या करेगी जब सैफ्लावर जो नाइगर सीड है, रागी है, इसके जो एमएसपी जो फिक्स प्राइस होगा, मिनिमम सपोर्ट प्राइस होगा, उससे भी प्राइस जो है बिल्कुल लो चले जाएंगे, है ना। तो सारा तो सरकार जो है खरीद नहीं सकती। तो यही चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं। MSP becomes a right, the government is duty bound to enforce it. In the case successful enforcement would mean not just distorting but supplanting the market. ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने किसका कंसेप्ट दिया है, यूनिवर्सल बेसिक इनकम का दिया है। ठीक है, यूनिवर्सल बेसिक इनकम जो 2016-17 के इकोनॉमिक सर्वे में भी थी, इट इज़ वर्थ कंसिडरिंग। यहाँ पे ये चीज़ बोली गई है कि जो भी 12 करोड़ ऑड फार्मर्स फार्म हाउस होल्ड्स हैं तो वो रिसीव करते हैं क्या, ऑफ यूबीआई से रुपीज़ ट्वेंटी फोर थाउजेंड एनुअली, है ना। तो ये क्या होगा कि इसको एक्सटेंड किया जाना चाहिए अंडर पीएम किसान योजना के तहत, और जो एक्स्ट्रा मनी है वो रिक्वायर्ड हो, होनी चाहिए एमएसपी के तहत, और सभी को जो है एक तरह से कि सब्सिडी के रूप में ये मिल जाएगा। ठीक है, तो ये बोला गया है universal basic income to complement the three reforms law will unleash the transformative potential of Indian culture. तो जो तीन लॉ पारित हुए हैं उसके साथ साथ यहाँ पे यूबीआई भी होनी चाहिए उसको देखते हुए। ठीक है, the navigator में जो बीजेपी के मिनिस्टर है Jaswant Singh, तो अभी उनकी डेथ हो गई, तो इस वजह से दोनों ही आर्टिकल उन्हीं से रिलेटेड है। And honourable man Jaswant Singh stood for a more inclusive India. ठीक है, ज़्यादा वो इंक्लूसिव इंडिया के लिए मतलब बातचीत करते थे। और।
यहाँ पे यहाँ पे यही चीज़ बोली गई है कि Jaswant Singh यूनियन मिनिस्टर थे और इनके जो थे टू नेशनल गवर्नमेंट्स में ये रहे थे अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे 1998 से 2004 में, और Singh served as deputy chairman उस टाइम थे प्लानिंग कमीशन के, और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भी थे, डिफेंस भी, फाइनेंस भी। लेकिन इनको जो है सबसे ज़्यादा जो याद किया जाएगा वो डिप्लोमेटिक डोमेन के लिए किया जाएगा, है ना, क्योंकि जब पाकिस्तान और उसके बाद फिर जब चाइना इंडिया का वॉर हुआ था और उसके कंटेक्स्ट में फिर 1998 में जब हमने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे तो इन्होंने हमने अपने को एटॉमिक पावर डिक्लेयर किया था, जिससे बहुत सारी कंट्रीज़ ने ऑल ओवर द वर्ल्ड हम पे सैंक्शन लगा दिए थे। फिर एक यही थे जिन्होंने हेल्प किया कि इंडिया को नेविगेट करने में द क्राइसिस विद एप्लॉम, है ना, तो इन्होंने एक तरह से नेविगेट सही डायरेक्शन दिया इंडिया को, इंडिया की डिप्लोमेसी को। और his extended dialogue with the US deputy secretary of state, है ना, 1998 से 2000 के टाइम पे इन्होंने क्या किया, nuclear defence but also pave the way for resolving the costly conflict. तो जो ग्लोबल न्यूक्लियर ऑर्डर है तो वहाँ से हमारे ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट आगे रेज नहीं हुए। इसके अलावा जो एटॉमिक डिप्लोमेसी के बाद इन्होंने ये बोला कि पाकिस्तान और चाइना के साथ जो हमारे लॉन्ग स्टैंडिंग टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट्स थे, तो यहाँ पे भी इन्होंने काफ़ी सारी जो थी बातचीत की थी, इसको रिजॉल्व करने की बात की गई थी, है ना, थ्रू पीस। और to be sure he attempts to reform reorient India's international relation began under Rajiv Gandhi. और इन्होंने उसके बाद जो था, जो बस डिप्लोमेसी थी उस पर भी मतलब यहाँ पे बातचीत हुई थी, है ना। और पाकिस्तान और चाइना के साथ जो फ्रंटियर्स है हमारे, उसको सेटल करने की बात की थी, जो भी अभी भी रिलेवेंट है इंडियन डिप्लोमेसी में। And it was also important to recall Singh success breaking out of India's traditional zero sum thinking about the Middle East. तो मिडिल ईस्ट में ये बोला गया कि अब ऐसे नहीं करना है कि हमको कुछ सोचना ही नहीं है वहाँ के बारे में, ठीक है। मिडिल ईस्ट मतलब वेस्ट एशिया जो है, ठीक है, इसराइल वगैरह, तो हमने वहाँ के बारे में भी इन्होंने इंसिस्ट किया कि हमको जो कॉन्ट्रोवर्शियल रिलेशनशिप है इसराइल के साथ उसको थोड़ा हटाना होगा और उसको थोड़ा रिकग्नाइज़ करना होगा, ठीक है। जैसे हम सऊदी अरेबिया, ईरान, इन सारी कंट्रीज़ के साथ भी हमको एक बैलेंस बना के लेके चलना होगा। तो यही चीज़ें यहाँ पे बोली गई हैं इनके द्वारा। और पॉलिटिकल Perspective है बाकी सारे आर्टिकल का, ठीक है। और यहाँ पे वही है 99 की bus diplomacy, peace process agreement, ठीक है। मेंबर्स जो मतलब जितने भी हमारी नेबर कंट्रीज़ हैं उनके साथ क्या होनी चाहिए, एटलीस्ट बातचीत होती रहनी चाहिए, है ना। तो यही इस आर्टिकल में है, दोनों आर्टिकल्स में। यहाँ पे जो नेक्स्ट है, Deputy Chairman said as per rules and practice in order to have a division two things are essential. दो चीज़ें ज़रूरी है डिवीज़न के लिए। पहला क्या है, there should be a demand for division, demand होनी चाहिए डिवीज़न की। And equally important है there should be order in the house, ठीक है। तो ये इन्होंने यहाँ पे बोला है। बाकी तो इम्पोर्टेंट इतना है नहीं इसमें। जो फाइनेंस मिनिस्टर है उनका ये कहना है कि कैबिनेट से मतलब ये जो एग्री रिफॉर्म्स थे तो हमारे आत्मनिर्भर स्टिमुलस पैकेज का ये पार्ट था जो फार्म्स बिल लाए गए थे। और अभी जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं तो आप हमसे क्या मतलब पूछ सकते हैं what exactly are you protesting for, which part of the act is hurting you and hurting the farmers, how pray I challenge this people ask us that one question where we won't be able to answer you. ठीक है, तो जो भी क्वेश्चंस अगर जिसके फार्म बिल से हो रहे हैं तो निर्मला सीतारमण जी हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनसे पूछ सकते हैं, इनका ऐसा कहना है। और फिर क्या है, सारे डाउट्स जो फेवर में भी अभी आए, आज आए हैं तो हम उसको अपने स्टडी मटेरियल में ऐड ऑन कर सकते हैं। ठीक है, तो आज यही सब इंपॉर्टेंट था। And from RBI and public sector banks to LIC rupees two hundred five crore to PM CARES from staff salaries. ठीक है, तो यहाँ पे जो टॉप किया गया है वो किसने किया है, एसबीआई ने किया है। ठीक है, सेक फर्स्ट नंबर पे एसबीआई है, इनका कंट्रीब्यूशन स्टाफ सैलरी में सबसे ज़्यादा है। Then Bank of Baroda, Canara Bank, Union Bank of India, Central Bank of India, NABARD, LIC, Reserve Bank of India. ठीक है, तो ये सब आप देख सकते हैं। तो thank you, have a nice day.